लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकुन को प्रेस करें कि लएते ली मम्झेट अल्रा चनल्स करें और momentosकी लेंखिस्ट के लाँ कि लिए самой Brother और स्थक्राइब करें पक्राइब शुच्च्चरा इंब दो अड करें कि लिएका刹न की प्रेसिग हैं प्रेसा क्रें जाइकृ जए जए उखे हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हाँ, देखा, हमारे आती नव बज गए, जी, बोज ले, कोई चोरी, कुछ नहीं, कोई पागिट मारी, कोई डाका, कुछ नहीं, कोई खून, कोई बलातकार, कुछ भी नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, क्या, लगता है, बंबई काफी सुदर गया है, लेकिन फिर इस इंस्पेक्टर अंग्रे का क्या होगा, जिसको मुझरिमों को पकड़ने में बड़ा मजा आता है, बहुत आनन मिलता है, क्या होगा उसका, टेबल के पास आती, लाल फोन की घंटी बजना शुरू हो गया, अलो, इंस्पेक्टर अंग्रे येर, क्या, ट्रक और फ्याट का एक्सिडेंट, देखो बोचले, एंट्री करते ही, बंबई कराब काम शुरू, बोलो, क्या बात है, ओनर बहुत गयल है, काँ बेजा है, बंबे होस्पिटल, अलो, मैं काम, प्लीज, प्लीज, आपके सर में चोट आई, आप लेट आई, प्लीज, चोट, मुझे, मुझे चोट कैसे लगी, आपका एक्सिडेंट हो गया था, मेरा एक्सिडेंट हो गया था, जिया, आपकी कार एक ट्रक से जाकर टक रहे थी, मेरी कार, जिया, वो आप ठेकड़ जिसी. कभी छोट है. मैं इस पकर का हूँ? You are in Bombay Hospital. मैं आपका डॉक्टर हू। Dr. Harry Thomas. Dr. Harry Thomas? Yes. मैं... मैं... मैं कौन हूँ? दोक्टर. दोक्टर तुम्ही बदा, डोक्टर मैं कौन हूँ? Обратар, Doktor, क्या है मेरा नाम, Dr ? मुझे.. मुझे कुछ याद निया रहा, I am demon, Culture, Brother... Oh my godness. क्या हुआ, Dr ? ओसे pouने होश तो आगया था, लेकिन… लेकिन हमने नीक्षिन लगाकर उसे यौ備 भेहूश लगा क्योτέ, आपको मालूम नहीं कि मैं यह खड़ाउँ आपको समझना चाहिए कि उसका बयान हमारे लिए कितना जरूरी है लेकिन आप वो आपके किसी काम का दी रहा मतलब अपनी यादास्त को बैठा यादास्त खुल चुका है अब आप खुद ही सोचे कि एक्सिदेंट के बारे में वो आपको क्या बता सकता है तीन घंटे के बाद जब उसे होश आएगा तो उसका पहला सवाल होगा कि मेरा नाम क्या है इसलिए आप इन तीन घंटों में जाके पता लगाई है कि वो कौन है हेलो इंस्पेक्टर अंग्रे येर शिंदे बोल रहा हूं सर हाँ इंस्पेक्टर शिंदे क्या बात मालिक का नाम भी पता नहीं है सर क्यों उसके ट्रग में रेजिस्ट्रेशन पेपर तो होंगे न पेपर्स गायव है नंबर प्रेट नकली है कुछ पता चलते ही आपको ख़बर दूगा सर हाँ जरूर करना जरूर करना ओके सी यू क्या हुआ बुसले आडियो से पता चला कुछ जी हाँ वोकार अंधहरी के मेडिकल स्टोर के मालिक मिस्टर घंशाम कुपता की है और कल रात वोकार होटल बिलू हेवन की पार्किक से चोरी हुई है हलो मिस्टर बोल नहीं सकते आप भी इंस्पेक्टर है ना तुम मेरे बार में पता लगा रहे हैं कुछ पता चला इंस्पेक्टर लेकिन तुम्हें कैसे पता चला कि मैं तुम्हारे बार जी इन्होंने बताया था कि एक इंस्पेक्टर है जो मेरे केस की चानबीन कर रहे है और मेरा भयान लेना चाहते है देखो उस एक्सिडेंट में तुम्हारी कोई गलती नहीं थी तुम्हें डरने की कोई जरूरत नहीं है लेकिन मुझे सिर्फ तुम्हारा सही बयान चाहिए मुझे कुछ भी याद नहीं आ रहा है इंस्पेक्टर सर में चोट है डॉक्टर नर्स और आप भी कह रहें के मेरा अक्सिडेंट हुआ था इसलिए मुझे मानना पड़ रहा है क्या तुम्हें कुछ याद नहीं आ रहा है नहीं इस लड़की को पहचानते हो कौन है यह फोटो तुम्हारे पर्स में मिली और यह नेगलेज भी अजीब बात इंस्पेक्टर मैं अपना पर खो गया हूँ तुम्हारा यह नाटक डॉक्टर के सामने चल गया मिस्टर मेरे सामने नहीं चलेगा सच सच बताओ क्या मतलब मतलब जू के बुलु एंवन होटेल के सामने से तुमने गनशाम गुपता के कार चुराई हो सकता है कोई अपराद भी किया हो और फिर उस चोरी से बशने के लिए आप तुम नाटक कर रहे हो मुझे कुछ समझ नहीं रहा इंस्पेक्टर कुंछी चोरी कैसा अपराद देखो उस ट्रक ड्राईवर को सिर्फ तुम ही पैचान सकते हो अगर इस मामले में तुमने मेरी मदद की ना तो कार चोरी जैसे छोटे से अपराद से मैं तुम्हें बरी कर सकता हूँ सिर्फ सच सच बताओ कॉंसर ट्रक? कॉंसर राइवर? मुझे कुछ समझ नहीं रहा इंस्पेक्टर मुझे कुछ समझ नहीं रहा एतने खुफशुरत रा इसकी करता अगर मैंने शीखर गर दबा दी, तो और खुफशुरत हो जाई अमो है किस्ट करिण दूँ ँप LITI fare आजल Blake! सुख्वरहPUर! सुख्वरः! सुख्वर topics of radio किसी हो सुख्वर है अजल后 seems लॉप नगर्ण खुपषर बना निया है नियक्षिर मिटो मुझे खुपषर बना निया आप एज़ी आप प्रेव कर हलो मेरा नाम डॉक्टर भारदुव आचे क्या बात है तुमने अपना नम नहीं बता है जी मुझे मेरा नाम ही निमालू हजीब बात है, क्यों? जी, सब लोग कहते हैं कि मेरा accident हो गय था और तब से मुझे कुछ याद ही नहीं है डॉक्टर साब, वो nurse का है डॉक्टर साब वो आपके साथ वाट बे रहने के लिए तयार नहीं है इसलिए आपको special room दिया गया है मैं बहुत शर्मिदा हूं, डॉक्टर साब वो तो बिलकुल मेरी भेंच जैसी है आप उसे बुला दीजे, मैं उससे माफ़ी मंगना चाता हूं तो तुम्हें यह सब क्या क्यों? जी, मैं नहीं जानता मैंने ऐसा क्यों किया जाने मेरे अंदर ऐसी क्या चीज थी जिसने मेरे कानों में, मेरे दिल और दिमाग में चीक चीक कर कहा किस नर्स को माड़ा लो, इसकी गर्दन को खोबसूरत बना दो पता नहीं, शाद मेरे दिल नहीं कहा अचा मान लो, कल को तुम्हारा दिल यह आवाज देता है कि तुम कूवे में कूच जाओ, तो क्या तुम कूच जाओगे? शायद कूच भी बढ़ू, यह की महनी रोक्टर साथ, अब मुझे मेरे दिल और दिमाग पर कोई काबू नहीं रहा यह भगवान, नजाने मेरे दिमाग मेंसे गंदे ख्यालत क्यों आते हैं यह भगवान में क्या करूँ, मैं क्या करूँ लेकिन इस हालत में उसके साथ आकेला रहने की हिम्मत कौन करेगा? उसके बारे मैंने सोच लिया है क्या? मैं चाहता हूँ कि उसके देखभाल के लिए किसी औरत के बजाए एक मर्द को रखतेने चाहिए मर्द को देखकर उसके दिमाग में ऐसे ख्याल नहीं उटेंगे वैसे मेरा ख्याल है कि ऐसा जनून उसकी जिन्दगी में पहली बारा है ऐसा आप कैसे कह सकते हैं? माई एक्सपेरियंस मेरा अनुभव यह कहता है कि ऐसा इस वक्त इसलिए हुआ है कि उसका दिमाग पूरी तरह से संतुलित नहीं था लेकिन दुरगटना से पहले उसका दिमाग संतुलित था क्या भविश्य में भी ऐसा हो सकता है? आपकोस, why not? तरह फिर भी परसता है अरे, सर आपके लिए के इंफर्मेशन है कैसे इंफर्मेशन? वो लड़का हिंदू है, सर हिंदू है? यह अपने कैसे जान लिया? वो जब नर्स के बारे में बात कर रहा था तो अचानक उसके मुझे निकला हे भगवान, हे भगवान You know what I mean Oh मैं कौन हूं, मैं क्या हूं मुझे को पता नहीं है मैं कौन हूं, मैं क्या हूं मुझे को पता नहीं है उसको सजा मिले क्यूं जिसकी खता नहीं है मैं कौन हूं, मैं क्या हूं मुझे को पता नहीं है आना दिन रात नहीं होते मासम न बदलता है तकदीर के आगे तो कोई जोर न चलता है फिर कैसे गिले शिक्वे फिर कैसे शिकायत है फिर कैसे तमन्ना है फिर कैसे ये हस्रत है मैं कौन हूँ मैं क्या हूँ मुझे को पता नहीं है उसको सजा मिले क्यों जिसकी खता नहीं है जिकंदर आदवर जी हमारा नाम हेदर अली है हेदर केमिकल हेदर केस्टाइल एंड हेदर गूर्प अफोटल के मालिक है बैठिए आज के अखवार में आपने दो फोटो चपवाए हैं एक लड़का और एक लड़की का यही वो लड़का हमारा बेटा है आपका बेटा है जी है और वो लड़की हमारी बेटी है सिकंदर अपनी बैन से बहुत प्यार किया करता था बदनसीवी ने गुलनार को हमसे छीन लिया और तब से सिकंदर उसका फोटो अपने पर्स में लिये खुंटा है क्या नाम बताया आपने अपने लड़के का सिकंदर जी हाँ सिकंदर वो रोज हमारी फैक्टरी देश में पूर्ण आ जाता है पर सुराज जब नहीं पहुचा तो हम बड़े हैरान हुए हम ने मैनेजर को फोन किया तो उसने बताया कि वहाँ पहुचा ही नहीं हम बड़े परिशान हुए, हमने जगा जगा फोन किये, मगर कहीं उसका पता नहीं चला और सुबा जब पेपर में उसका फोटो देखा, तो यहाँ आ गए यह सब कैसे हुआ इंस्पेक्टर? एक ट्रक से उसकी फियाट का एक्सिडेंट हो गया सिकंदर बेटे के पास फियाट नहीं है, वो कोई और होगा वो फियाट चुराई गई थी आप खुछ सोची है इंस्पेक्टर, जिसके पास चार चार इंपोर्टेट गारियां हो वो किसी की फियाट क्यों चुराएगा? आप की तारिफ? मैं टीके सक्साना हूँ, सिर्टी का मैनेजर क्या सिकंदर की शादी हो चुकी है? जी नहीं क्या उसकी कोई गर्ल फ्रेंड है? कम असकम हमारी जानकारी में तो नहीं ये नेकलेस उसकी जेब से निकला बड़ी, हजीब बात है ये? कभी उसने किसी लड़की का गला घोट कर मारने की कोशिश की है क्या आप बात कर रहे हैं आप इंस्पेक्टर साब? अच्छा ये बताईए मिस्टर हैदर अली कि आपके बेटे ने ऐसी किसी की लाश देखिये जिसे वह बहुत चाहता हो ये हाँ, वह उसकी बेहन की लाश देखिये इंस्पेक्टर साब आप सच्छे मुसलमान है मिस्टर हैदर अली लेकिन जिस लड़के को आप अपना बेटा सावित करना चाहते हैं वह हिंदू है क्या मतलब? मतलब जब आपको चोट लगी तो आपके मुझ से निकला है अल्ला लेकिन जब ऐसी चोट उस लड़के को लगी तो उसके मुझ से निकला ये भगवान निकला होगा जीहां जीहां हम खुद भी हैरान है कि पिछले एक मेने से वह नजाने क्यों हिंदू धर्म शास्त्र पढ़ने लगा है अल्ला की जगा भगवान बोलता है और हमसे यह भी कह रहा था कि हमारी बर्त्रे की दिन हमें सर्प्राइज देना चाहता है पहरा हम सिकंदर से मिल सकते हैं ना नहीं पहले आपको साबित करना होगा कि वह आपका लड़का है इंस्पेक्टर तम इस से बात कीजिए मिस्टर हाइदर अली सिट सब फूलिस अफिसर है ठीक है अगर आपको सबूत ही चाहिए तो आपको हमारे साथ हस्पताल चलना होगा सिकंदर खुद ही आपको बता देगा कि हम कौन हैं वह कैसे बता सकता है वह अपने याददाश खोचुका है याददाश खोचुका है चंता मत कीजिए सिट जी अगर भगवान इस सिकंदर मिया की जान बख्षी है तो उसकी यादश भी लटा देगे इंस्पेक्टर साथ वैसे तो हम आपके सामने हजारों सबूत लाकर खड़े कर सकते हैं लेकिन आपको जो सबूत चाहिए वो हमारे पास है और वो है हमारा फैमिली आलबम जिसमें सिकंदर की बश्च्पन से लेकित जवानी की तस्वीरे हैं हाँ ये ठोस सबूत हो सकता है गुद मॉर्निंग इंस्पेक्टर गुद मॉर्निंग मिस्टर सिकंदर सिकंदर अच्छा नाम है किसका नाम है बेटे ये तुम्हारा नाम है क्या तुम अपना नाम भी भूल गए मेरा नाम? हाँ बेटा तुम सिकंदर हो ये हमारे मैनेजर सकसेना साहब है क्या तुम इन्हें मिली पेचानते है बेटा हम तुम्हारे अबबा है अबबा? क्या आप मेरा बाओ या अला ये तेरा कैसा खेल है कि एक बेटे को अपने बाप से पूछना पढ़ रहा है कि वही उसका बाप है अरे मेरे साथ ये नाइंसाफ ही क्यों सब ठीक हो जाएगा सिकंदर को अब आराम की सक्सरूरत है प्लीज लेट्स को आईए सब ठीक हो जाएगा बिटे मैं सिकंदर को खर ले जाना चाहता हूँ अगर आप उसे यहां रहने दे तो ज्यादा बेथर होगा क्योंकि उसके दिमाग और शरीर को अराम की सक्सरूरत है डॉक्टर साहब इसलिए मैं उसे खर ले जाना चाहता हूँ यह है उसे डे जा सकते हैं यूजिक है यह तुमारा ही खर है वैटा बेटा ये वो डिग्री है जो तुमने हमारी मर्जी के खिलाफ आसल की थी हमने तुम्हें लेंडन पढ़ाई के लिए भीजा था लेकिन तुम वहाँ चासू सी सीखने में लग गए आपका नाम क्या है हमारा नाम लोग हमें हैदर अली कहते हैं बेटा लेकिन तुम हमें तुम हमें अबबा का करते थे अबबा वाँ बेटा आव बेटा आओ आराम करो बैठा डॉक्टर ने काया कि तुम जतना ज्यादा आराम करोगे उतनी अल्दी अच्छी हो जाओगे स्कॉट्लेंड सिखंदर जी बिल्कुल बेगानों की तरह अपने घर को देख रहा था जी नहीं अभी अपने कमरे में ठीक है आप जैसा कहिंगे वैसा ही होगा आईगा आईगा एक पेंटास्टिक आईडिया आईगा आईडिया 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 देखाव हाँ खर अपने छोटे मालिक कार एक्सिदेन्ट में अपने यादास खुई गए है टिक मतवल उनका उलत सोबखवा अगर छोटे मालिक को हम उलटा कर दें तो उनका दिमाग पुजिशन में आ जाए गा बिर उनकी यादास में वाता जाएगी हाँ हाई में सत्की च्यावा, हाईरी मेरी चिरिकोली सची मुची सची पहले करके दिखाओ कैसी आदाश रोपस आएगी तो ये बात है हाँ, तत्चा सब पान खाय ले तो देखो, अभी हम बल्टी खात है, जरा, इदर आओ, इदर हाँ ये पजलंग बली पपा हम कौन है, कहा है तुम कौन है तुहार यादास्त भी ये तो वह फोटो जो मेरे पर्स में थी साथ में मेरी फोटो कौन है ये क्या लगती है मेरी पेले कुछ यादाया कौन है देखो, और से देखो इस तस्वीर को ये तुमारी बहन है गुलनार जिसे तुम प्यार से गुल कहा करते थे कहा करते थे के गुलों की मुस्कान है मेरी बहन क्या तुम्हे कुछ याद नहीं हरा याद करो बेटा याद करो उस बहन को जिसे तुम बहुत प्यार किया करते थे तुम्हारी सुबह होते थी उस बहन की मुस्कान से तुम्हारी शाम ढलती थी उसकी शरारतों से उसकी मस्ती से तुम्हारी रात सोती थी उस बहन की ममता से याद करो जब वह रूट जाती तब तुम उसे किस तरह मनाया करते थे हाँ ठीक हम बाद में बात करते हैं बैट जा तुम दोनों का प्यार देखर हम कभी कभी सोचते हैं कि जब गुलनार का निकाह हो जाएगा तो तुम कैसे रह पाऊगा इसके बिना अरे अब्बु मैं तो आपके बारे में सोच रहा था हमारे बारे में आख बंदरिया सी आख कान बकरी जैसे अरे ऐसी लड़की का निकाह करने में बड़ी तक्रीफ होगे आपको क्या मैं बंदरिया हूं अब बुजान देखो न बाई जान को क्यो मैं तुम बात नी करती ने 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 हमारी बैना की तो आखे हिरनी जैसी है नाक तोते जैसी है लाको में एक है आमारी इसका निकाह बड़ी धूमदाम से करेंगे इसका निकाह आए बाराती महमान के बहना मेरी दुलहन बनी है आए बाराती महमान के बहना मेरी दुलहन बनी है बूरे हुए है अरमान मैं जावू कुरवान के बहना मेरी दुलहन बनी है आए बाराती महमान के बहना मेरी दुलहन बनी है पूरे हुए है अरमान मैं जावू कुरवान के बहना मेरी दुलहन बनी है आए बाराती महमान के बहना मेरी दुलहन बनी है आए बाराती महमान के बहना मेरी दुलहन बनी है दुलहे के सर पे है फूलों का सहरा फूलों की लड़ियों मेरे शम सुने हैरा सहरे पे सहरे पे सहरे पे जावू कुरवान के बहना मेरी दुलहन बनी है बूरे हुए है अर्मान मैं जावू कुरवान के बहना मेरी दुलहन बनी है काई पाराती बेहना के बेहना मेरी दुलहन बनी है बेहना के हाथों में महंदी की लाली बेहना के हाथों में महंदी की लाली लाली की रंगत न कम होने वाली लाली पे जावू कुरबान के बेहना मेरी दुलहन बनी है बूरे हुए है अर्मान मैं जावू कुरबान के बेहना मेरी दुलहन बनी है आए बाराती मेहना के बेहना मेरी दुलहन बनी है बाराती मेहना के बेहना मेरी दुलहन बनी है बारती मेरी दुलहन बनी है कुछ याद आया जिस बेहन से तुम इतना प्यार करते तो उसे कैसे भूल सकते हो तुम याद करो बिटा वो दिन तुमारी बेहन बिदाई का जोड़ा पहन ने अंदर गई थी सब लोग बातों में मश्कूल थे इतने में एक चीक को जीए वो चीक तुमारी बेहन की थी किसी ने बलात करकर करके कला घुट के उसे मार दिया थी उसकी लाश को देखकर किस तरह चुप हो गए था तुम बहना के हाथों में मेहन्दी की लाली लाली की रंगत ना कम होने वाली लाली पे जाओ खुर्बार के बहना मेरी दुलगन बनी है के बहना मेरी दुलगन मुझे कुछ याद दिवारा मुझे कुछ याद दिवारा ठीक है बेटा आराम करो रात बात हो गए चलो ने ने ठीक है ठीक है हाँ सब हो जाएगा थैंक्यू गुद मारिंग गुद मारिंग सकसेना साब आईए सिट साफ एक समस्यान पड़ी है इसलिए सवेरे सवेरे आपको परिशान करना पड़ा जब तक जीनाए सद्वारा साथ तब तक परिशानियों का सामना तो करना ही होगा बोलीय क्या बात है होटल स्टाफ को पेमेंट्स देने के लिए सिकंदर बेटे से चेक पर साइन करवाने थे सिट साब ने, ने, मेरे खायल में सिकंदर की दिमागी हालत देखते हुए इस वक्त तुसे आराम ही करने दिया जाए तो बहतर है तो फिर स्टाफ की पेमेंन का क्या होगा आप उसकी फिकर ना करें मैं मैताजी से बात करके आपको हैदर टेक्स्टाइल्स का चेक भीज़वाता हुए जैसे आपने आज आते कंटे वाक किया वैसे अगर रोज करें तो बहुत बहतर होगा जी हाँ गुद मॉर्ण डॉक्टर गुद मॉर्ण कैसे हो बेटा गुद मॉर्णिंग बेटे कैसे हो रिलक्स बेटे लगता है सिगंदर खुश नहीं है डॉक्टर साथ मुझे भी यही लगता है जी हाँ मैं तो यही कोशिश करूँ डॉक्टर साथ कि सिगंदर को ज्यादा से ज्यादा आराम मिले अगर आप कहें तो उसकी देशवाल के लिए नर्स रख लूँ नए, साइक्याटर्स भरदवाज का कहना था कि इनके पास किसी अकेली लड़की को नहीं रहना चाहिए मेरे खाल से अगर आप किसी ऐसे आदमी को आपॉइंट करें जो इनका दोस्त बंकर रहे और इनका दिल भी भेला सके हम अपने बेटे के लिए डॉक्टर साथ आज से आफिस भी नहीं जाएंगे हम अपने बेटे को बाप का प्यार और दोस्त की दोस्ती भी देंगे नहीं सर, आप उनके फादर हैं और आप उनके मैनेजर हैं हो सकता है वो आपको आपने दिल की बात ना बता सके तो ठीक है, सिकंदर बेटे के लिए कैसे आदमी को ढूण लेते हैं जो तो उसकी तरह उसकी देखबाल कर सके लेकिन इस बात का खाल रखी है कि वो आदमी पड़ा लिखा, अस्मुक, मिल अनसार और सिकंदर के लिए नया आदमी होना चाहिए जयर लहर लोट होई जाए, गुरिया माराओ ना आइए गोल का पकाई के, मुझ की तरह गर्दन उठाई के, कहाँ चले आथ हो नहीं तो आप ही हैं, बड़े अफसोस के बात है आप अपनी आदाश्ट खूँ बैठे वो हमना ही है, हमने साहिब है अच्छा अच्छा, जरा हमें उनके पास लेजे वो अभी यही आथ है आप उनको बोलिये, रूपेश बाबु आए आथ है साहिब कौन है, जिस साहिब मेरा नम रूपेश है, मैं हैदर अली साहब से मिलना चाहता हूँ पापा तो भी आते होंगे, आप बैठिये थैंक्यू, प्लीज थैंक्यू चाहिशे लेगी? जी, आम तोर पर ऐसे मौकों पर लोग नो थैंक्यू कहते हैं, लेकिनो क्या है कि आज आपके आँ वक्त पर पहुंचने के चकर में मुझे अपनी बेट टी, मौर्निंग टी, सब कुर्बान करनी पड़ी क्यू? नौकरी का सवा है यार सारी, सारी, सारी मैं आपके आँ नौकरी करने आया हूँ मुझे आपको यारने कहना चाहिए था मेरे ख्याल से इसमें कोई बुरा ही नहीं नौकरी तो तुम बापा के करोगे और मेरे लिए तुम दोस्त हो मुझे नौकर नहीं, दोस्त पसंद है लो, थैंक्यू कंपैनिंशिप के लिए लाया गया यहां किसी की यादधास खो गई है तो तुम मेरे कंपैनिंशिप के लिए ओ आपकी कंपैनिंशिप के? मतलब आपकी यादधास खो गई है? जी हाँ अरे भाई, मुबारिक हो, congratulations आप बड़े किसमत वाले है वो क्यों? अरे भाई, जिन लोगों से आपने उधार ले रखा है ना उसे लोटा नहीं नहीं पड़ेगा Morning, बपा Good morning, son, कैसे हो? Good morning, good morning अरे तुम रुपेश हो ना? सक्सेनास आपने भेजा? जी Good, good बिटा तुमन नाश्टा दे यारे, चलो कर लो कम रुपेश मैं? हाँ, जाओ, कह रहा तो जाओ ना Come on सुनो, रुपेश जी अब बेफिकर रही है, sir मुझमर भरोसा रखे यह लो सुचाए हाँ सेट साब, सिकंदर बेटे को घर के माहूल में कुछ याद आ रहा है नहीं सक्सेना, साब बिलकुल अंजान सा देखता है इस खर को चल्दी सब कुछ याद आ जाएगा मैं चलता हूँ जी Good morning, inspector Good morning, mister क्या नाम बताय था आपने? सक्सेना कैसे हो? ठीक हूँ प्लीस जी आए आए, inspector साथ, आए क्या लेंगे, चाय काफी? कुछ नहीं मैं यह पुछने आया हूँ कि सिकंदर को कुछ याद आया जी नहीं कोशिश तो बहुत कर रहे हैं लेकर अभी तक कोई कामया भी हासल नहीं हुए सिकंदर ने घंशाम गुपता की ब्लू हेवन होटेल से कार चुराई थी ब्लू हेवन, वो होटेल आपका है? जी हाँ, हाँ लेकिन क्या सिकंदर ने अपनी होटेल के सामने से कार चुराई? आपको नहीं मालूम इंस्पेक्टर साब, हमारा कारोबार इतना बड़ा है कि हम हर तरफ नजर नहीं रख सकते हैं हमारा बेटा और सक्षेना साब ही सब कुछ देखते हैं हमें तो कुछ भी पता नहीं होता, कुछ भी नहीं आपको तो कुछ पता ही नहीं लेकिन हमें पता है कि कहीं कुछ गडबड जरूर है आपकी बेटी का बलादकार, उसका मर्डर, आपके बेटी का एकसिडेंट लगता है धागे कुछ उल्जे हुए है लेकिन उलजे हुए धागे को सुलजाने में इंस्पेक्टर अंग्रे को मज़ा आता है क से जङंद बाले के बारे में कोई बात नहीं करना ओगर टापिड के बी तब दे तुमस्से कोई बात नहीं करना ठीक है ऐ तुम्हों जितने पैसों की जरुaci हो मुझे से आके ले लो सिकंदर से कोई भी चेक साइन नहीं करवाना। थी को यह मुझे तुम्हारी मदद की दरूट है, मन्जिल करीब ही है रुपेश, सर, क्या मैं तुम्हे विश्वास कर सकता हूँ जरूर सर, अच्छा तु ये बताओ, अगर तुम मेरी जगा होते हैं, तुम क्या करते हैं मैं कुछ समझा नहीं, सरा सोचो कल अगर तुम्हारी यादाश खो जाए, और कोई आदमी आकर कहे कि वो तुम्हारा बाप है क्या तुम मान लोगे, जबकि तुम्हारा दिमाग तक उसे पचाने से इंकार कर रहा है पता नहीं, सर, कि मैं मानूंगा या नहीं पर मुझे लगता है कि आपको अपने सिकंदर होने पर शक है क्या ऐसा नहीं हो सकता? लेकिन इसकी कोई वज़ा भी तो होगी वज़ा है, अगर मैं सिकंदर हूँ और अपनी कैडले गाड़ी में जा रहा था तो एक्सिंट के वक किसी फियर्ड में क्यू पा गया? और अगर सचमुछ पा इतना रहीज हूँ तो मुझे किसी घंशाम दास गुपता के गाड़ी की चुछानी पड़ी और? और वो निकलेस वो निकलेस मैंने किस करी लिया था और अगर मैं सचमुच सिकंदर हूँ तो कोई मेरा यार्दोस क्यों नहीं है? कोई मुझे मिलने क्यों नहीं आता? सर, आप तो सिख्य के एक ही साइट देख रहे हैं सर अब आप इसके पॉसिटिव पहलू क्यों नहीं देखते? मतलब? मतलब वो आलबम आपके पर्स में मिली हुई आपकी बहन की फोटोग्राफ कमरे के अलमारी में आपके कपड़े, जूते हैं वगरा वगरा लगता है कि मेरे खिलाफ कोई बहुत बड़ी साज़ज रचीए नौकरों चाकरों को तो सिखाए भी जा सकता है और सबूत और सबूत तो बनाए भी जा सकते हैं चलिए एक पल के लिए आपकी बात मान लेती है लेकिन इन सबसे उनको क्या फाइदा घर के नौकर चाकर जो इतने प्यार और इज़त से आपको छोटे नवाब कह कर पुकारते है और फिर सेथ हैदर अली आपको पिता का प्यार दे रहे हैं आपकी अद्धाश वापस लाने के लिए उन्होंने क्या कुछ नहीं किया देश विदेश की डॉक्टर से कंसल्टेशन कर रहे हैं बताईए सर अगर आप वाकए सिकंदर नहीं होते तो कोई आपके लिए इतना कुछ क्यों करेगा यही तो मैं मालूम करना चाहता हूँ, तुमसे डिसकस करना चाहता हूँ आइडिया हमें अभी पता चल सकता है कि आप सिकंदर है या नहीं कैसे वो कपडे कहा है जो आप आप पहने हुए थे अब उपर रूम में है है, देखिए उन कपलों पर जरूर किसी टेलर की चित लगी होगी अगर आप वाकई सिकंदर है तो उन कपलों पर लगी हुए चित और उस कमरे में धेर सारे कपलों पर लगी हुए चित एक ही टेलर के होंगे और अगर वो चिट अलग अलग हुए, तो आप सिकंदर नहीं है, गुड आइडिया यह सब एक ही टेलर के लगते हैं, बंबई के किसी माज़ाउ टेलर के चिट है इसमें तो किसी कृष्णा टेलर पुना का पता है, यह बंबई यह पुना शायद मुझे पहाँ पता चल जाए कि मैं कौन हो, तुम मेरी मतद करोगे अब आपने दोस बनाया है, तो दोसी तो निभानी हो सिकंदर, सिकंदर, सिकंदर बैटा, सिकंदर अरे कोई है, यह उंदर आ, ओए सिकंदर सिकंदर भाग क्या, कहा गया वो, सर, पता नहीं सर तुम्हे क्या जख बाल लेकर रखाता हमने, सर, मैं उसी इसी कमरे में छोड़के गया था, सर तब वो सो रहा था, मैंने सोचा, मैं भी अपनी कमर से जाना सीधी करना मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ, मुझे को पता नहीं है मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ, मुझे को पता नहीं है उसको सजा मिले क्यूं, जिसकी खता नहीं है मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ, मुझे को पता नहीं है जल्दी जल्दी हार चलाओ ना, गहां खड़ा हुआ यार, नमस्ते जानी साब, जानी बेटी, तुम, जानी, क्या मैं जानी हूं, सिकंदर नहीं, है ये तो, कहीं बहार चले गए थे क्या, बहादीरों में नजर आ रहे हो, मैं आपसे कुछ अकेले में बात करना चाहता हूं, हाँ, बेटे, बिल्कुल, आओ, उन्दर चलते हैं, ओ, इधर बेचा, यहां, यहां बेचो, यहां बेचो, जानी बेटे, आपका नाम क्या है, कैसी बाते कर रहे हो, कहीं, कहीं, कहीं तुम उसे मज़ाग तो नहीं कर रहे हो, मैं सच-पुष अपका नाम भूल गया हूं, मुझे प्लीज अपना नाम बता दीजी, मेरा नाम लियाकत खान है, आप, आप मुझे जानते हैं, जानी बेटे, मैं तुम्हे नहीं जानाँगा, तो और कौन तुम्हें जानेगा, मैं तरसल मैं अपनी आदाश हो हुए और उसमे लाटश को बैठ ओख हुए अगर तुम्हेश में अपनी एद-दाश खो बैठ होँ, तो मीरी दुकान का पता, तरसल छिट पर लेकिचित पढ़के ही, मैं यह आयाओ हम, और यह सूच के हां कि, कि शाइद आप मेरे रे बार में जानते हूं। जॉन्य बेटे, मैं तुम्हें बहुत अची तरह जानता हूं। बहुत अची तरह जानता हूं। लेकिन... समझ में नहीं आ रहा है कि तुम्हारा एक्सिजन कब और कैसे हुआ। खेरे बाद छोड़े लाकत मिया। आप मेरे नाम से ज्यादा, मेरे बार में क्या जानते,झे मुझे बताईए। तुम्हेह अपने बीवी Jenis के बार मेंगे कुछ hon लियांद नहीं। क्या मे शादी शिता हूँ। हां। तुम्हारे बीवी का नाम Jenis है ! क्या मेरे बच्चे भी हैं नहीं तुम्हाई शादी को सरफ छे मेने हुए कहा रहता हूं मैं क्या आपको मेरा घर भी मालूम है कि यह आपका बंग्ला है इस पूरे अलाके में इससे जादे खुबसुरत बंग्ला किसी का भी नहीं सब लोग आपको जानते हैं और कसम सुईदा है अलो जैनी बहुत दिनोबाद नजर आए कहा थे अब तो आ गए हो हाँ तेर कब जम रहे हो अब तो आया हो जम लेंगे यह मिलते हैं कौन था यह लेकत मिया मालूम नहीं हो सकता है आपका कोई पुराना दोस्त हो लगता है काफी पुराना दोस्त है पता नहीं किसी इसकी जमने की बात कर रहा था आपका समसुई नागे की जमने की बात करके हमें यहां जम आ गया आई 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 आपकी य अन्नी से जान पर क्या घुसरेगी समझ नहीं आता है आती हूँ न बाबा आ रही है अरे अंकल आप हाँ बेटी मैं देखो ना किसको लेकर के आया हूँ आप आगे आप जेरिस बेटी शायद तुमसे नाराज है आखिर क्यों शायद इसलिए कि तुम बहुत दिलों के बाद आयो ना बेटी तुम जाओ न जाओ अंदर जाओ आप नीचे लेंगे बेटे मिया बीवी के बीच में आके क्या करूँगा आप मेरे साथ चलिए उसे मेरे साथ हुई धुर्गटना के बारे में बताईए ठीक कह रहे हूँ आओ आओ बेटे आओ आजा बेटे आओ बेटे जीनिस मुझे तुम्हें कुछ बहुत जरूरी बाते बतानी है इनसे पूछो अंकल आज अचानक इन्हें अपनी वाइफ की याद कैसे आ गई बेटे तुम नहीं समझ रही हो मैं सब समझती हूँ यह मुझसे शादी करके पष्टा रही है तब ही तो इस तरह आप बिना बताय कायब हो गए बेटे यह लड़ने का वक्त नहीं है इनकी जिन्दगी में बहुत बड़ी घटना घटी है मैं तुम्हें बत्माना चाहता हूँ उसके बाद जितना जीचा है लड़नेना समझ गए चलो बिटे तुम बंदर बिटरू में जाओ चलो मैं इससे समझा करके आता हूँ बिटे जॉन्य बेटे जॉन्य बेटे बेटे मैंने बहु को सब कुछ समझा दिया है इस पर सारी बाते इस पर रॉशन हो गई है मुझे इजाज़त दो, खुदा अफिस जी रुपेश की बात निंभूलिएगा हाँ हाँ बेटे मुझे याद है अच्छी तरह याद है बेटे, खुदा आफिस बाए अंकल, आओ जॉन्य क्या अंकल ठीक कह रहे है तुम्हे कुछ भी याद नहीं नहीं मुझे माफ कर दो जॉन्य आते ही साथ में तुमसे जगड़ने लगी मगर मैं क्या करती मैं बहुत परेशान थी उस सरा से जगड़ की वज़े से तुम मुझे अचानक छोड़कर चले गए जगड़ा? तुम्हे तो वह भी याद नहीं मगर तुम फिकर मत तरो मैं तुम्हारी मेमरी वापस लाकर रहूँ मेमरी? तुम थक गए होगे आओ तुम यहां आराम करो मैं तुम्हारी लिए चाय लेकर आती हो ओके? थांक यू जीजस आपने मेरे जॉनी को भेज़ दिया मैं कौन हूँ? जॉनी हूँ या सिकंदर जॉनी या सिकंदर सिकंदर या जॉनी जॉनी, सिकंदर सिकंदर, जॉनी जॉनी साब, मैं साब की चिट्थी जैनिस टिसुजा ठी साब, साब क्या साब साब लगा रख है? साब वो टिसनिस की बक्षिश कल अना अच्छा जी तुमारी चिट्थी ममी की है, उन्होंने आपको भी विश्च किया है जॉनी, कैसे और कहां हुआ था आपका एक्सिडेंट डॉक्टर और इंस्पेक्टर ने होशमयन पर मुझे कहा कि मैं एक फियट चला रहा था और पूना रोड पर मेरी गाड़ी का एक्सिडेंट हुआ था आपके पास फियट कहां से आई मालूम पड़ा है कि बॉंबे के किसी घंशाम दास कुपता की गाड़ी थी इसका मतलब आपने फिर चोरी की चोरी? तुम्हें कैसे मालूम पड़ा कि मैंने चोरी की है? क्या मुझे आपकी चोरी करनी की आदत मालूम नहीं है ऐसे भी घंशाम दास कुपता नाम का आपका कोई दोस्त है ही नहीं इसका मतलब आपने चोरी ही की ऐसे भी इसी एक काम में तो एक्सपर्ट हैं आप क्या मतलब? क्या मैं चोर हूँ? ओ नहीं थे मगर मुझसे वादा करने के बाद भी चोरी करके आपने अच्छा नहीं किया मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा फिर तुम मेरी जिंतकी माई कैसे? मैं अपनी फैमिली के साथ गेटवे अफ इंडिया पर घूमने गई थी आप भीवा बोटिंग कर रहे थे मैं आपको देखती ही रह गई और आप मुझे फिर आम मिलने लगे फिर क्या हुआ क्या आपको कुछ पर याद नहीं आ रहा याद करो जॉन याद करो नहीं मुझे कुछ याद नहीं आ रहा आप उस बाप की तकलिफ नहीं समझ सकते इंसपेक्टर साहब जिसका एकलाता बेटा खो गया हो और वो भी ऐसा बेटा जिसकी या ताशकुम हो गई हो आप चिंता मत करो, हम पर भरोसा रखो जैसे ही उसका पता चल जाएगा, हम आपको ख़बर कर देंगे आप प्लीज जल्दी से जल्दी पता लगए, इंस्पेक्टर साब नजाने किस हाल में होगा हमारा बेटा क्या मैं हेदर एली का बेटा नहीं हूँ, क्या मैं जॉनी हूँ क्या जैनिस मेरी वीवी है और मैं उसका पती अकर जैनिस मेरी पत्नी है, तो मेरे पर्स पर फोटो किसका था मैं शिदरली का बेटा हूँ, यह जैनिस का पती, आखिर मैं कौन हूँ जैनिस, बाहर वो आदमी कौन था जो मुझे जमने के लिए जमने के लिए वो कजेंतर होगा, आपका दोस्त, जुए की महफिल जमाने को कह रहा होगा क्या मैं जुगा खेलता था? हाँ, पर मैं आपकी वादत छुड़ा दूगी अच्छा, क्या मैं कभी पर्स भी रखता था? हाँ, और वो पर्स आपको बहुत प्यारा था, क्योंकि उसमें आपकी मा की फोटो थी मेरी मा का फोटोग्राफ कैसा हो सकता है, वो तो किसी यंग लड़की का फोटोग्राफ था आप बचपन में घर से भागे थे, तब आपकी मा यंग ही थी क्या मैंने अपनी पिछली जिंदगी में कोई ऐसी लड़की की लाश देखी है, जिसका गला दवा के मार दिया गया हाँ हाँ, एक बार आप और आपके गैंक का एक आदमी एक सेट के हाँ चोरी करने गए थे वहाँ सेट का बेटा और उसकी वाइफ सो रहे थे वाइफ जाग गई और आपके दोस्त ने उसका गला खोड़कर उसे मार डाला Oh my God पर Johnny, क्या तुम्हे कुछ भी याद नहीं आ रहा क्या तुम्हे ये भी याद नहीं आ रहा कि तुम मुझे क्यों छोड़कर चले गए थे नहीं, मुझे कुछ याद नहीं रहा एक दिन हम जूर्री मार्केट गह थे, शॉपिंग करने वहां मुझे एक नेकलेस दिखाई दिया नेकलेस? मैं आपसे वो नेकलेस खरीदने के जित करने लगी तो आपने कहा कि हम वो नेकलेस अभी नहीं खरीद सकते मैं घुसे में चली आई, आपने बहुत मनाया पर मैं मानी ही नहीं, तब आपने कहा कि मैं तब ही वापस आऊँगा, जब मेरे पास वो नेकलेस होगा मैंने सुचा आप थोई दिर में चले आएंगे पर आप तो वापस आई ही नहीं शाहिद तुम्हें देने के लिए ही मेरे निकलेस चुराया हो और हो सकता है कि मैं पुलीसे डर के बामबे भागया हूँ मगर जॉनी, क्या तुम्हें कुछ भी याद नहीं आ रहा तुम कैसे भूल सकते हो, वो प्यार भरी राते जब हमारे प्यार की जोच चकी थी हम नशी दिल रुबा जाने मन जाने जा हम नशी दिल रुबा जाने मन जाने जा हमने तुम ही से है प्यार किया हमने तुम ही से है प्यार किया शोख दिल हम सफर हम पिदा आप पर हमने तुम ही से है प्यार किया हमने तुम ही से है प्यार किया हम शी दिल रुबा जाने मन जाने जा हमने जाने जाने पर भब दुम ही से है तुम हblade मन खटूा ओू हमने जाने लुबार जाने दुम है सबस्त मून जाने जाने जार MIL वो जान जाना जरा पास आना के दिल है दिवाना तुम्हारे लिए दिल का फसाना लबों का तराना ये मौसम सुहाना हो तुम्हारे लिए हो ऐसे में न तुम कहीं भी दूर जाना शोख दिल हम सफर हम पिरा आप पर हमने तुम्ही से है प्यार किया हमने तुम्ही से है प्यार किया हम नशी दिल रुबा जाने मन जाने जा हमने जाने मौस mesmo दुम्ही ए हमने तुम्हीं भीपा दुम्हीं बंदूँ प्रससे है क्विए जया जाया जा बप्रद्स alm kesक्रा खाबो की रानी हसी जिन्दगानी हसी ना दिवानी जरा पास आ खाबो की रानी हसी जिन्दगानी हसी ना दिवानी जरा पास आ यासी निगाहे, मुहाबब की बाहे, सनम तुझ को चाहे, गले से हिल लगाओ दे खुरी में हम समा है आशिकान, हम नशी, दिल रुबा, जाने मन, जाने जा शोख दिल, हम सफर, हम तिना आप पर हम ने तुम ही से है प्यार किया, हम नशी, दिल रुबा, जाने मन, जाने जा लाला, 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 ली ही ही, आहाँ जोनी, कुछ याद आया? नहीं. कुछ याद आया? मुझे कुछ याद निया रहा. मुझे कुछ याद निया रहा. कुछ तो याद करो. जनी क्या हो गया तुमें, जनी? जनी, जनी, चरो! जनी, चरो! जनी तुमें, जनी यह तो मर गई, मैंने इसा खुंकर दिया, है पुगवार, अब मैं क्या करूँ, मेरे हत्या कर दी, मुझे रिपिष्ट जाने से पर भाग जाना चाहिए, मैं मुझे भाग जाना चाहिए, मैं यह रोखूँगा, मुझे, मुझे देखा, मैं वादे के मुटाबिक आ गया, लेकिन तुमने यह दर्वाजा खुला क्यों रखा है, बस ऐसे ही, तुम्हें घरडूने में तकलीफ तो नहीं हुई, अरे लिया कदली ने मुझे यह का पता बता दिया था, तुमने कही लिया कदली को, सिकंदर वाली बात तो नही सिर्वारी था के जाए, था थे की लिए, एलो इंस्पेकर, यदो हो है, वाट, एमजी रोड़ पर आग लग गई? हां, ठीके मैं भी आराहां, okay बजादा बजाण है किस नवा द आइपि का झाल बृब या नवे आपका? सिकंदर जाल कहांसे आपुरियो? पुना से, जाना कहा है बंबई, क्यों का मतलब बंबे मेरा घर है कहाँ? 16th road पे, सेथ हेदर अली का बेटा, पुना किस सिलसले में गायते है बिजनस किसी सिलसले में क्या बिजनस है आपका जी फैक्टरी है जी हमारी, पुट की, जी कमाल है, वेक्टरी लगाए बैठे और सफार कर रहे हो इस कंपार्टमेंट में, ठिकित दिखाओ यह लड़की तुम्हारे साथ है? जी हाँ बैठ आपका है? हाँ सब खासलेर की गन कहां से आ रही है? यह किसका है? मैं पुछता हूँ, यह किसका है? सारे देश में खासलेर की प्रॉब्लम है, अगर कहीं एक बून भी मिल जा है तो लाइन लग जाती है और यहां इस ट्रेन में कि जहां घासलेर ले जाना जुर्म है, 20 लीटर घासलेर उन्हां से बंबई जा रहा है किसका है किन? मैं पुछता हूँ, जवाब दो, किसका है किन? मैं आखरी ओर्णिंग देता हूँ, अगर मैंने पता लगा लिया तो मैं उसकी खाल खीश लूँगा अल्राइट, आद उपर करो, तुम लग साब, आद उपर करो खोड़, गिरफ़तार कर लो से मैं बाकी लोगों से मुआफिश आता हूँ, हकीकत में मुझरिम को गिरफ़तार करने के लिए कई बार हमें शरीफ आद्मियों के साथ भी सक्ती बरतनी पड़ती है एक सिगनेशर आप कर दीजिए, गवराने की कोई बात ने, आप सिर्फ यह कह रहे हैं कि इस आदमी को कासलेट के के साथ हमने पकड़ा और यही बात आपको अदालत में भी कहनी है अपना एड्रेस भी डाल दीजिएगा ताकि जब हम आपको कॉंटेक्ट करना चाहें तब कर सके थैंक्यू मिसर कामले, एक सिर्फ आप कर दीजिए मुझे आप माफ कर दीजिए तो ही बहतर होगा इस्पेक्टर साब क्यों? क्योंकि मैं बंबे करेने वाला हूँ और आपका एकेस तो पुना कोट में जाएगा बिजनेस के सिलसले में आप पुना तो आते जाते रहते हैं हाँ, पर फिर भी इस तरह से तो हर आदमी पीछा चोड़ा सकता है, मिस्टर सिकंदर और अगर सभी लोग यही करने लगे, तो हम लोग कानून की इफाज़त कैसे कर सकते हैं प्लीज साइनिट एड्रेस थैंक्यू, मिस्टर सिकंदर यूनो, आज पहली बार मेरा अंदाजा गलत निकला क्या मतलब? जब मैंने आपको पहली बार देखा, तो आपके चेहरे पर हवाईया उड़ रहे थी और मेरा अंदाजा था कि यह केंद तुम्हारा ही होगा लेकिन नहीं मैं गलत निकला ऐसा मेरी जिंदगी में पहली बार हुआ क्या इसलिए आपने मुझे इतने सावाल किये थे? जी हम अब तो मैं सेट हैदेर के घर भी नहीं आ सकता कि पिजनीस के मुझे के केस में पुलीस मेरी पीछ आ सकती है अब मैं कहीं और जाओगा सुलाब साव जाओ एए यादो क्या है यार तिया दूटी करने आता है यै ऑन सने आता है भार में जाए यार डूटी साला ना धिन को चैने ना रात को आराम खल सारा दिन वो मजदूरों की ठाग साथ डूटी देनी पड़ी और पुरी रात mg रोट पर कि पोस्ट मार्टम के लाएक भी नहीं रही पता चला कौन थी वो और आग केसे लगी आग लगने कारान तो पता नहीं चल सका प्लोशी ने सिर्व इतना बताया कि वो अपने पती के साथ रहती थी जिसका नाम जॉनी है जॉनी उससे में मौजूद नहीं था वहाँ पंडो ज कातिल लगता नहीं देख वो जरा क्या रहा है तुमारी यह तो सिकंदर है कल रात मुझे ट्रेन में मिला था नो पर उस्यों के हिसाब से यह जॉनी नहीं मेरी आंके दोका नहीं खा सकती यह सिकंदर ही है अब यह कैसे पता चलेगा यह जॉनी है यह सिकंदर यह जानने के हमें बंबई जाना पड़ेगा अन्जान हो मन्जिल से ना खबर मुझे राहों की सुनवाई नहीं कोई मजबूर सदाओं की मेरी तरह से ऐसे मजबूर ना हो कोई अपनी ही चाहतों से यो दूर ना हो कोई मैं कौन हूँ मैं क्या हूँ मुझे को पता नहीं है उसको सजा मिले क्यों जिसकी खता नहीं है अना अना गी जो, गीजो, गीजो चीचु, चीचु, चीचु… आप कहा क्या चीचू तो पहुआ रहते हैتي चीची तो हागा हागा हो गया और मामी तो रोती रहते है चीचु, आफ हमारे नहीं आकाश में टौपी Lord लेने गए rest शान, लोगार रहे ilum झाल कर शान, ताब आये ना जीजु आये न जीजु जीजु यही रहना मम्मी मम्मी तु आ गया पपो देखो मैं किसे लाया हूँ कौन है बेटा पहले अपने आखे बन करो अच्छा अब देखो पपो पाशा का जादू मंतर इदर का उदर हो जाए खोया हूँ वापस आ जाए ठेरिया मैं अभी आता हूँ आंके मत खोलना अब आंके खोलो आकाश मेरा मेरा बेटा मेरा बेटा बेटा तो जिंदा है मेरा आकाश जिंदा है मेरा बेटा जिंदा है यह दुनिया वाले जनम धिले छोट कहते थे कि मेरा बेटा मर गया मेरा बेटा नहीं मर सकता नहीं मर सकता आ बेटा अंधरा मैंने शादी की सारी तयारियां कर ली तो कहां चला गया था कोई अपने मंगेतर को इस तरह छोड़ के जाता है क्या मैं और मंगेतर खबरदार चे तुमने खुद को मेगना का मंगेतर कहा कौन हो तुम जी मैं अरे ये क्या बेटी तुमने इसे पहचाना नहीं ये हमारा आकाश है प्लीज मम्मी आप चुप रही है कितनी बार आपसे कह चुकी हूँ कि आप चाहें किसी को भी अपना बेटा कहले मगर मेरा मंगेतर किसी को मत कहिए ये कोई थोड़ी है जीजी ये तु मेरे जीजू है चुप रहो तुम्हारे जाल में पपू भा सकता है मा धोका खा सकती है मगर मैं नहीं अगर मैं आकाश नहीं हूँ तो इमा मुझे बेटा क्यों कह रही है उन्होंने जब से अपनी बेटी का मंगेतर खोया है वह पागल सी हो गई है हर किसी को आकार समझने लगती है मैं आकाश क्यों नहीं हो सकता क्योंकि उसकी लाश मैंने अपनी आखों से देखी है उसकी लाश के सामने अपनी कलाई की रंगीन चुड़िया तोड़ी है मैंने क्या मेरी शकल आकाश से मिलती है मैं फिर कहती हूँ कि इनाटक बंद करो तुम मुझे बेवकूफ नहीं बना सकते निकल जाओ इस घर से वरना मुझे पुलिस को बलाना पड़ेगा चला पपू मम्मी जभी चले जाए तो दर्वाजा बंद कर लीजेगा मेगना कि किसी बात का बुरा मत मनना बेटे पता नहीं किसी की लाश को आकाश की लाश समझ कर इस पिचारे ने अपनी सारे चुड़ियां तोड़ डाली हुद को विद्वा से समझने लगी है ये अरे हां तो भुका होगा मैं तुम्हाँ लिए कुछ लेकर आती हूँ मैं मैं कौन हूँ सिकंदर जॉनी या आकाश पूना आपकी मदद चाहिए सिर्ट जी लगता आपकी तबियत ठीक नहीं वस आदमी की तबियत कैसे ठीक रह सकती है सक्सेना साहब जिसका इकलाता बेटा खो गया हूँ इतने दिन हो गए सिकंदर का कुछ पता नहीं चला सेट जी सिकंदर को ठूडने के लिए आपने जमीन आस्मान एक कर दिया अब तो उपर वाले पर भरोसा है एक नए एक दिन सिकंदर बेटा जरूर मिल जाएगा इतना बड़ा कारोबार है सोचा था के बेटा संभाल लेगा अब नजाने क्या होगा सेट जी सिकंदर बेटा जरूर मिल जाएगा फिर आप क्यों चंता करते हैं कारोबार का जो सवाल है जितना मुझसे बन सकता है उसे संभालने की कूशिश करता हूँ आप पर ही तो भरोसा है सकते ना साब इसलिए तो सारा कारोबार आप पर छोड़ रखा है मुझे तो खबर ही नहीं कि कहा क्या हो रहा है कितना गलत था मैं जो उस आदमी को सही समझ बैठा क्योंकि आदर ने जब जॉनी की तस्वीर मुझे दिखाई उस हिसाब से यह वही आदमी था जो आपने आपको मुझे सिकंदर बता रहा था सिकंदर इसी नाम के आदमी की तो मुझे भी तलाश है फोटो है ना आपके पास यह रहा उसका फोटो इसी सिकंदर को तो ढूण रहा हूँ मैं आप इसे जानते हैं बहुत अच्छी तरह सेट हाईदर आली का इकलावता बेटा है यह नो नो मिस्टर आंगरे यह जैनिस का पती है जॉनी पर राट कुई मैं उसे मिल चुका हूँ यह देखिए पंच नमें पर उसकी सिगनेचर और एड्रेस की जेरोक्स कॉपी सिक्स्टिंथ रोर्जू सेट हाईदर आली का पता है यह इंस्पेक्टर साब आई ने आईए आईए इंस्पेक्टर साब मेरा बेटा मिल गया हमें तो पता चला है कि वो यही आया है यहां कहा है सिकंदर यहां कहा है तुमने उसे इसी बंगले में कई छुपा कर रखा है आप कैसी बाते कर रहे हैं इंस्पेक्टर साब भला अपने बेटे को मैं क्यों चुपा हूँगा ज्यादा नटक करने की कोशिश मत करो मिस्टर हाइदर अली उसे हमारे हावाले कर दो यह आप क्या कहरें इस्पेक्टर साब मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा एक बात अच्छी तरह समझ लो मिस्टर हाइदर अली मुझरिम को पना देने वाला भी मुझरिमी होता है चाहे फिर वो मुझरिम का बाप क्यों नहीं हो सकता है क्यों नहीं हो सकता हो क्यों नहीं सकता जो आदमी पूना एमजी रोट पर एक जवान औरत का मड़ा कर सकता है वो मुझरिम क्यों नहीं हो सकता यह आप क्या रहें इस्वेटर साभ ये बिल्कुल सही है और सिकंदर पूना से बंबई आया हुआ है उसका गवाम मैं हूँ नहीं यह जूत है जूत है इस्वेटर साभ मेरा बेटा तो एक चीटी भी नहीं मार सकता, वो किसी इंसान कखून कैसे कर सकता है देखे, आप लोगों को या तो कोई गलत फैमी हुई है, या तो फिर आप सब मिलकर मेरे बेटेओं किसी साजिश का शिकार बना रहे है साजिश किसकी है यह तो वक्ती बताएगा, लेकिन एक बात याद रखना, अगर सिकंदर यहां आया और तुमने आमें ख़बर नहीं की, तो तुम कानूनन अपरादी कहलाओगे दीदी यह आकाश की तस्वीर है वाँ दीदी, क्या बात है, आप उनसे कह रहे हैं कि यह उनी की फोटो है पपू, तुम हमें दिस्टर्ब नहीं करोगे, और अगर किया तो मैं तुम्हें भाहर भेज़ दूगी देखिए, यह में दिस्टर्ब नहीं करेगा बेटा, तुम ही नहीं खड़े रहो, लेकिन हमें दिस्टर्ब नहीं करना ठीक है मैंने तुम्हें यहां इसलिए बुलाया, क्योंकि मैं मम्मे की सामने तुमसे बात नहीं कर सकती उन्होंने अपना दामात खोया है, इसलिए वो पागल सी हो गई है और तुम्हें आकाश समझती है, लेकिन मैं जानती हूं कि तुम्हाः रह्र नहीं हो सकते आप इतने विश्वास के साथ किसे क土 odor कर सकती हूं? मैं तुमसे पहले भी कह चुकी हूं कि मैं अपने आखों से उसकी लाश नहीं हूं क्या यसा ही नहीं हो सकता कि जो लाश, आप ते अपने मंगेतर के देख़ी हो, किसी और के हो? क्या तुम खुद को मेरा मंगेतर ना चाहते हो? मैं आपने आपको आपका मंगेतर नहीं चाहता, बर कैसे ठोज सुबूत जानना चाहता हूँ, जो थाबित कर सके कि मैं आकाश नहीं हूँ सुबूत तुम्हारी पीट पर मिल जाएगा पीट पर? हाँ, मेरे मंगेतर की पीट पर दाई तरफ एक निशान था ठीक है, अभी फिसल हो जाएगा नहीं, मैं कुछ नहीं जानती चाहिए कुछ भी हो, तुम मेरे आकाश नहीं हो सकते तुम… तुम चले जा झाए हांसे जाना तो होगा भीट जी, क्योंके आकाश नहीं हूँ मगर जानने से पहली इतना ज़ु जनना चाहूँगा की क्या जानन चाहते हिं आप मैं यह चालना चौंगा कि आकाश की मौत कैसे हुई थी यह मेरी कहानी है मिस्टर मेरी और मेरे मंगेतर की इसमें कोई दखल दे मैं बर्दाश्ट नहीं कर सकती हूँ जीजु आप यहां से चले जाएंगे जाना तो पड़ेगा बेटा क्या क्योंकि हम आपके जीजु नहीं है और आपके जीदी नहीं का आपको यह चलो हम भी बताते हैं आप हमारे जीजु हैं जीजु जीजु यह किसका फोटो है मैठो यह देखो आपके फोटो और दीदी के फोटो देखो सारी का ममा म ममी राजू कितने अच्छे समय पे आगया है तो बैटे मालूम है आज अपना आकाश वापस आगया है आकाश आपके अपके अपको नहीं प्ता वैसे मेरा दोस्त रौकी था गुरू था उसके जाने का दुख मुझे भी हुआ है लेकिन आपकी तरह कोई पागल पागल? पागल मैं नहीं तू है तू मैं पागल? जाओ उपर जाकर दे पप्पो के साथ उपर बैठा हुआ है ममी आपको आराम की जरूरत है मैं भी डाक्टर को फोल करता हूँ तुझ जाता है तुझ में आझ अंकल ये भूथ नहीं है तुझ है तुझ मैं ये असली भूथ है रियल भूथ मैं सबना तो नहीं देख रहा हूँ आय खाया राखी तुझ जिन्दा है भाईया अरे ऐसी क्या देख रहा है? मुझे पहिचाना नहीं? मैं राजा अरे तुने ही मुझे ड्रम बजाना शिकाया था तु चला गया, मैं भी बजाना छोड़ दिया लेकिन अभी राजा, बजाएगा बजा पर जीजु तो जहा रहे है अरे ऐसे कैसे? लेजी ने कहा ये हमारे जीजु नहीं है उनको पूरा यकीन है कि मैं रॉकी नहीं हूँ और मैं, मैं यकीन के साथ कुछ भी नहीं कह सकता अर लेकिन मैं तो कितना प्यार तुम्हें करते हैं ये किस तरह बताए हम कितना प्यार तुम्हें करते हैं ये किस तरह बताए हम कैसे तुम्हे यकी आएगा किसकी खसम आए हम lalalalalala! छोड़के तू अब मुझे को दूर कही जाना नहीं छोड़के तू अब मुझे को दूर कही जाना नहीं तू को मेरे सर की कसा दीदी को भूलाना नहीं अगर तुम दूर जाओगे तो मैं न पास आओंगा न दूगा मैं तुम्हे पपी मैं तुम से रूठ जाओंगा कितना प्यार तुम्हे करते हैं ये किस तरह बताए हम कैसे तुम्हे यकी आएगा किस की कसम उठाए हम जीजु जीजु आप हमें छोड़के कभी जाएंगे तो नहीं न नहीं बैटा मैं तुझे छोड़के कही नहीं जाओंगा कब कहां थैंक्यू थैंक्यू वेरी मज़ थैंक्यू किसका फोन तो भी सांगरे एक इनफॉर्मर का उसने सिकंदर को देखा है कहां पुना बॉम्बे एक्स्प्रेस में उसमें भी उसे मिल चुका हूँ लेकिन वह दादर स्टेशन पर उत्रा है इसे क्या फरक पड़ता है बहुत फरक पड़ता इंस्पेक्टर पुना से बंबई आने वाला आजमी अगर दादर स्टेशन उतरता है इसका मतलब वह बॉम्बे सेंट्रल से बोरिवली तक या परेल से चेंबूर तक के बीच में कही रहता है हमारे इंफॉर्मर के इंफर्मेशन के मताबिक हमारा शिकार इसी इलाके में कही छुपा हुआ है सारे गमपा पागल मैं पागल हो जाओंगा अगर तुम चुपचा बेटे लोगे मैं पागल हो जाओंगा चुपचुपचुपचा बेटे खड़े जरूर कोई बात है आपकी इनसे क्या नहीं मुलाकात है राजबहिया चलो अच्छा हुआ बोला गुस्से में मुह तो खोला लेकिन आप मेरी एक बात क्यू नहीं मानते आपके सामने जो आदमी बैटा हुआ है आपका पेंगिस्ट आकाश और होटेल ब्ल्यू हेवंस का सिंगर रॉक की है जो मेरा दोस्त और मेगना का मंगेतर है यही तो मैं कह रही हूँ पर यह मानती कहा है मेरी एक बात क्यांसे सुखलो इया ऑदमी अपने आपको रॉकी शाबीद इसले नहीं कर पा रहा है क्योंकि इसकी आज़दध जा चुकी है यह नहीं जानता है कौन है रॉकी भी हो सकता है मैं इसले नहीं कह रहा हूँ कि इसकी शकल रॉकी से मिलती है, और भी कुछ बात है, जैसे कि इस रात को रॉकी का मर्डर हुआ, उस रात को इसका कार को लेके भाग जाना, इसके दाये खंदे पर निशान पा जाना, पपु की कुदरती मुलाकात, मा का विश्वास, और सबसे मैं दिल नहीं मानता, मैंने सिर्फ इसे पपु की खादर यहां रखा है, जिस दिन पपु इससे नफर्त करने लगेगा, इसे यहां से जाना होगा, और यह मेरा आखरी फैसला है, लेकिन कहा खो गए तुम आकाश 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 कहा गुम हो जाते हो तुम आकाश? अगर हम सच मुच गुम होगे तो तुम गुम हो यह नहीं सकते, क्यूंके मैंने तुम्हे अपनी आखों में काजल बनाके बसा लिया है, और भलके बंद कर लिया है हम वो हैं जो आखों से काजल चुरा लेते हैं अच्छा जी गुम हो कर दिखने हैं तुम गुम हो यह नहीं सकते अब देखो आकाश! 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 मेग, तुम्हारी आंक में आसू? आकाश से तू रोकर, मेग हमेशा बरसते ही है आकाश सबतित से अवीय दकाश आकाश आकाश कहाश हुआ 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 है चुड़ी बोले पायल बोले बोले खंगना आजा डोली लेके आजा मेरे अंगना मेरे सजना जिने नहीं देती मुझे तेरी बिंदिया तेरे बिना आती नहीं मुझे निंदिया ओ, ओ, मेरी प्रिया ओ, ओ, मेरी प्रिया ओ, मेरी प्रिया दिन मेरा केदा है किसमे तु प्रिया है मेरी बेकरारी को तो तु भी पहेचाने न बिना तुझे देखे मेरा दिल अपु मने न बाहो में आभी जा क्यों मुझे न सता तेरे बिना भाए मुझे कोई रंग न आजा जोई लेकर आजा मेरे अंग न ओ, मेरी बेकर दिल आज ओ, मेरी प्रिया चुमलो लब तेरे पासवा तु मेरे तेरी ऐसी बातों दिमें दर दर जाती हो कहीं कुछ हो ना जाए मैं तु भभडाती हो सुन मेरी इत जा तु ने मुझ पे जाने कैसा जादू है किया तेरे बिना आती नहीं मुझे निल दिया ओ, मेरी प्रिया ओ, मेरी प्रिया चुड़े बोले पायल बोले बोले खंगना आजा जो लिलने के आजा मेरे अंगना ओ, मेरी प्रिया ओ, मेरी प्रिया जीने नहीं देती मुझे तेरी बिन दिया तेरे बिना आती नहीं मुझे निल दिया ओ, मेरी प्रिया ओ, मेरी प्रिया ओ, मेरे अजना ओ, मेरी प्रिया आकाश, क्यों छोड़ गए अपनी मेगना को यह भटकने के लिए पर जिसने भी तुम्हे मुझे सहला किया है मैं उसे छोड़ूगी नहीं बादा करती है तुम्हारी इमेगा मैं उस कातिल से बदला लेकर आऊंगी कौन है? मैं उमिगना जी अपु सो गया, इसा आप अंदर ले लिजिए अगर सो गया है तो उसे नीचे सोने दो जी नीद में दीदी को बुकार रहा था इसलिए से मैं यहां ले आऊं मैंने कहा था ने कि तुम उपर रही आऊगे मैं जानता हूं मेगना जी मैं पपु को सोफे के उपर लिटा कर जा रहा हूं जब चला जाओं तब दो जाओं को बुका उंद सोला जीजगा मैं सोच रहा हूं मिस्टर दीवान किसी कुवे में छलांग लगाओं या किसी उची बिलिंग से पूच जाओं सच मुच यह हमारे लिए डूब मने की बात है पंद्रह दिन हो गये सिकंदर का कही कुछ पता नहीं चला कही ऐसा तो नहीं कि वो यह और निकल गया हूँ मुझे यखीन है कि वो इस शहर में मौझूद है क्योंकि शहर के बाहर जाने वाला हर रास्ता मैंने सिल करभा दिया है नहीं विस्टर अंग्रे सिकंदर इतने दुनों तक शहर में रुकने का रिस्क नहीं लेगा इसके इलावा उसके पास कोई चारा ही नहीं था छुबे रहने से वो पुलिस के शिकंजे से बच गया और दूसरा उसको अपने बचाव के लिए रास्ता मिल गया वो कैसे? इन पंदरा दिनों में उसने काफी सोचा होगा प्लान बनाये होंगे पुलिस के उठाये गए हर कदम पर नजर रखे होगी उसने और मुझे गैरेंटी है कि अब तक उसने अपना हुलिया भी चेंज किया होगा ओ यस ऐसे हालत में तो उसे तलाश करना और भी मुश्किल हो जाएगा नहीं मिस्टर दिवान जब कोई भी मुझरीम कुछ समय के लिए कानून से बच निकलता है तो उसका आत्मविश्वास बढ़ जाता है और उसी आत्मविश्वास के साथ उसका उठाया हुआ पहला कदम गल्ती होता है अब हमें अपना जाल बिच्छा देना चाहिए सुनिये, मुझे आपसे बहुत जुरी बात करनी है कहो जिस होडल में आकाश गाता था, उस होडल में मुझे आकाश बनकर जाना है यह इसका आपसे कातिलों से बदला लेजिए नहीं? तुम इसकी बार में सोचोंगी भी नहीं क्यूं? क्यूंकि ऊसके कातिलों से बदला लेने की कसम खाईये मैंने और रही बात तो सुनिए इससे तुम्हें कोई मतलब नहीं कि मुझे क्या करना है आकाश की कातिनों से कोई और बदला ले यह मैं बर्दाश नहीं कर सकती क्या आप उन्हें जानती है ठीक से तो नहीं मगर मैं उन्हें ठूंड लूगी कैसे इससे तुम्हें क्या मतलब प्लीज मेरी बात तो सुनिये मैं एक बार पहले भी कह चुकी हूँ कि इस बारे में सोचने का तुम्हें कोई हक नहीं हक क्यों नहीं है क्या मतलब यह कैसा कानून है आपका कि अब जब चाहें तब कह सकती है कि मेरा हक नहीं बनता अरे क्यों नहीं बनता मेरा हक क्या मैं पपू से प्यार नहीं करता एक मा का पागलपन देखकर क्या मुझे एसास नहीं होता एक मासुम की कलाई पर सफेज चूड़ियां देखकर क्या मैं पागल नहीं होता मुझे पुरा हक है मेगना जी अगर आप सच पूछें, तो आकाश के कातलों से बदला लेने का हक आप सिस्याता मेरा है क्योंकि उसके हमशकर होने की वज़ा से, मुझे इस घर में पना मिली है मैं तुभारा मंगेतर ना सही, आकाश ना सही लेकिन पपु का जीजू, और माजी का पेटा जरूर हो, और अगर ऐसा ही है तो आकाश मेरा भाई जरूर ना होगा, और खादम कर दूँगा उन कुत्तों को, जिन्ने मेरे भाई को माड़ादा एक माँ से उसके पेटे को चीनने की सजा, यही भुगतनी होगी इस घर, इस चार दिवारी के लिए मुझे सब कुछ करने का हक है, हक है मेगना जी हक है तो हक की बात छोड़ो, मैं मानती है कि तुम्हे सब हक है, लेकिन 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 उनसे बदला मुझे ही लेना है देखे, जोश से नहीं, होश से काम लीजी मेगना जी वह बहुत बढ़ी मुझरिम हो सकते हैं, चलाग हो सकते हैं, ताकतवर हो सकते हैं, आप तो ओरत हैं, आपसे बदला नहीं लिए जा सकेगा, सिर्व लोहा-लोहा को काट सकते है वक्ताने पर नहीं भो भी बन सकती हूँ देखे, मैं आपसे एक समझाता कर सकता हूँ मैं आकाश के गातलों से चिखराऊंगा, उन्हें लाख़े कदमों होगा। फिर आपपा बदला ले सकती है। यह भी हुआ कि तुम पोला मेरि मीचित करें। मैं आपको किसी विश्वास दिलाू। तो महां जी और पपु की कसम खाग कर बादा करना होगा। मुझे मन्सूर है, अब बताएए आकाश चुह के फाइस्टा होचल ब्लू हैवन में सिंगर थे वहाँ उने सब रॉकी के नाम से जानते थे जब भी वो स्टेश पर आते चारों तरफ से एक ही आवाज आती रॉकी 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 कर इसे बताक काश हुआ जाने जाना, हुआ जाने जाना कितना प्यार तुम्हें करते हैं ये किस तरह बताएं हम कितना प्यार तुम्हें करते हैं ये किस तरह बताएं हम कैसे तुम्हें यक्या आएगा किसकी कसम उठाए हम ओ जाने जाना ओ जाने जाना ओ जाने जाना ओ जाने जाना तेरे बिना धिन धलता नहीं तेरे बिना रात कटती नहीं हम क्या करें फेरी सोरत नजरों से हटती नहीं तेरे बिना धिन ढलता नहीं तेरे बिना रात कटती नहीं हम क्या करें तेरी सूरत नजरों से हटती नहीं यही अपनी तमन्ना है तुझे हम देखते जाएं तेरी तस्वीर है दिल में तुझे हम कैसे दिख लाएं कितना प्यार तुम्हें करते हैं कितना प्यार तुम्हें करते हैं यह किस तरह बताएं हम किसे तुहें अखी आएगा किसकी कसा उड़ाई हम जाने जाना ओ जाने जाना ओ जाने जाना ओ जाने जाना रोज की तरह उस शाम को भी आकाश होटल के लिए निकल गए थे वैसे तो रात को एक बचे तक वो आ ही जाते थे मगर उस रात वो नहीं आये कोई फोन भी नहीं आया मैंने सारी रात उनकी इंतजार में गजार दी सुबह जब फोन किया तो होटल के स्टाफ ने बताया कि वो तो रात को 11 बजे ही चले गए थे फिर अब मेरी चिंता और बढ़ गई पर उसी समय एक इंस्पेक्टर दो हवलदारों के साथ यहां आया उसने मुझे पूछा किया मिस्टर आकाश यहां रहते हैं यहां कहने पर उसने आकाश का पर्स और पर्स का सामान मुझे दिखाया मैं खबर आ गई तभी उसने बताया कि आकाश अब इस दुनिया में नहीं रहा फिर मैं इंस्पेक्टर के साथ पुलिस टेशन पहुंची आकाश की लाश रेल की पच्ची पर मिली थी इसलिए उसका चेहरा काफी बिगड़ चुका था लेकिन फिर भी मैं आकाश की लाश को पहचानने में कभी भी गलती नहीं कर सकती उसकी पीट पर मौजूद निशान को देखकर मुझे हैकीन हो गया कि यही मेरा आकाश है उसके बाद पता चला कि उसके होटल में एक गैंग है जिसने उसके हत्या की वो लोग कितने भी खता ना क्यों ना हो जिस दिन मेरी आखों के सामने आ गए न वो देन उनकी जिंदगी का आखरी दिन होगा मैं आकाश के रिवॉल्वर की सारी गोलिया उनके सीने में उतार दूँगी अगर आकाश प्लू एमन होडल में सिंगर था तो उसके पास रिवॉल्वर कहा से आई मेरे खाल से तो वो सिंगर के इलावा कुछ और भी था कुछ ऐसा जिसमें रिवॉल्वर के ज़रत पढ़ती हो क्या मतलब है तुम्हारा रिवॉल्वर सिर्फ दो किसम के लोग रखते हैं एक वो जो अपरादी होते हैं और दूसरे जो अपने आपको अपरादी उसे बचाना चाते है आकाश अपरादी नहीं हो सकता क्या आकाश ने कभी को ऐसी बात कही थी तक कि उसके जानने वाले ये भी ना जान सके, कि महा काश नहीं हूँ जानकारी तुम्हें मिल जाएगी, मगर हमेशा याद रखना उनसे बदला मैं लूंगी, वो मेरी अप्रादी है Excuse me अरे रोकी तूम मुझे मैनेजर साब से मिल ला है Sir, रोकी रोकी तूम? जी हाँ, बुड़ इवनिंग सर इवनिंग मगर तुम जिन्दा कैसे हो सकते हो? मेरे जिन्दा होने पर तो मुझे भी ताजुब है, Sir क्या मतलब? मतलब तो मैं खुद भी नी जानता हम कुछ समझा नहीं तूम रोकी हो ना? जी हाँ, मैं रोकी ही हूँ जिसकी लाश हो सबने? यहाँ तक कि मेरी मंगेतर ने भी मेरी लाश समझा वो किसी और की लाश रही होगी मगर ही सब कैसे हो सकता है? उस लाश की जेव से तुम्हरा पर्स मिला था और अगर तुम्हरे नहीं, तो इतने दिन कहा थे? मैं आपके किसी भी सवाल का जवाब देने की पोजेशन में नहीं उसलिए क्यों? क्योंकि मैं अपनी आदाश को बैठा हूँ मैं कुछ समझा नहीं मैं नहीं जानता कि मैं अपनी आदाश कैसे को बैठा एक दिन सड़क से जा रहा था एक बच्चा मुझे देखका जीजू-जीजू कहकर बलने लगा और मुझे अतने घर ले गया बहां मुझे पता चला कि उसकी भेन मेरी मंगेतर है एक बुड़ी माँ भी है मेरी मंगेतर ने मुझे बताया कि कि मैं इस ओडर में गया करता था और सर, सर मैं इस ओडर में फिर गयाना चाहता हूँ बड़ी अजीब कहानी है तुमारी देखो रोकी मैंने अभी तुमारी जगएक नए सिंगर को रख लिया लेकिन मैं बहुत जल्द तुमको बुलवा लूँगा तुमारा पता है मेरे पास Thank you sir You are welcome बेटा तुमने गिर्दे को सारा दिया भगवन तुझे सारा दे प्रभवन बुमार बाल प्रुमार वेपर आए तुमार प्रुम जीते रहूँ क्यों इदर उदर पठकते हूँ और जख्म खाके लोटते हूँ जख्मों से मेरा पुरान आता है और पठकतना मेरी जिंतगी एक एकसर में मुझे ऐसे जख्म मिले जिनकी वैसे आस तक भटकता हूँ जब खाय रहे हैं तो क्यों भटकते हूँ मेरा मतलब है ममी और पपु है ना अच्छा तो यह बात उसकी मंगेतर ने बताई कि उसका नाम रॉकी है और वो आपके होटल में सिंगर था जी हाँ वो फिर से आपके होटल में गाना चाहता है जी क्या वो रॉकी था हाँ उसकी शिकल तो रॉकी से मिलती है लेकिन मैं यकीन के साथ कहता हूँ कि वो रॉकी नहीं था जिवान यादो जी मेरा असरी बसाथ उसकी साइन की बसाथ मेरे बसाथ और उसका फिंगा पूंस मेरे बसाथ जरा उसका पता बताओ बैकूंट सेवन गॉकली रोट दादर तुझे कुछ याद आया कि नहीं? अभी तक नहीं आपन दिल्ली गयते दिली उदर देख दिल्ली केorgरने के लए वहाँ DuOOD मेलीती रूबी हो रूबी जाने महमू जाने जाने तो हाँ आपन खलकाता गयते उदर देख तुमने रोजी मेलीती रोज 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 तुमसे प्यार करता हूँ नहीं करता हूँ हाँ हाप, अपन गोवा गयते गोवा, उदर दे कोनाया मारिया, मेरीय 아나, यादाया हा, मेरा खानादो यादुगा सारे कमट भा, भा, भा भा, भा, भा आंकल, भा बाइसा भानान सिकंधर, कोन सिकंधर, किस에 ча Дö нужно है? आपको लेकिन मेरा नाम सिकंदर तो नहीं सिकंदर ना सही, जॉनी सही यह आप सब क्या बोल रहे हैं, मेरी समझ में तो कुछ नहीं आ रहा मेरा नाम तो राकाश और फ्रॉकी यह कौन है? सारे गम अपपा, पाटनर, ड्रम पाटनर हम इनसे बात कर रहे हैं, तुम बीच में मत बोलो पापू, बिटा मुम्मी को चाह के लिए बोलना चार बोलना है, शकर कम मैं इंस्पेक्टर अंगरे, मुझे शायद तुम भूल गया है मैं मिला था तुम्हें, बॉम्बे ऑस्पिटल में पर मैं तो कभी बॉम्बे ऑस्पिटल गया ही नहीं मेरा नाम इस्पेक्टर दीवान है, पुना से जब तुम बंबे आ रहे थे तब मैं तुम्हें ट्रेन में मिला था, याद है? कमाल कर रहे हैं आप, मैंने तो कभी पुना देखा ही नहीं मेरा नाम रोकी है, मैं अपनी मंगेतर कहा रहता हूँ और उसका गवा मेरा राजु भी है लेकिन रोकी मर चुका है लेकिन मैं आपके सामने जिंदा खड़ा हूँ तो फिर वो लाश किसकी थी? वो मुझे भी निवालू लेकिन मेरे पास ऐसे सबूत है जिससे यह साबित हो जाएगा कि तुम जानी हो और सिकंदर भी हो सबूत? आकाश, बिटा चाहे शाहिद यह मेरे फिंगर प्रिंस लेना चाहता है चाहे लही मैं मैं चाहने लेता अरे, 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 पिटा अरे I like it young man I like it तुम बहुत चालाक हो और चालाक जानवरों से खेलना अंग्रे की बहुत पुरानी आदत है यह चालाकियों का खेल तुमने शुरू किया है उसे खतम मैं करूँगा यह तो एक एक्सिलेंट था ना चाहने आप क्या कह रहे है कह रहा हूं कि कुछ दिनों के बाद आपका यह हाथ ठीक हो जाएगा उसके उपर खाल भी आ जाएगी और आपके उंग्लियों के निशान भी लिये जाएगे आखिरा बताते क्यों नहीं कि बात क्या है बात यह है कि तुम अपने यह हाथ काट दो पिर ना रहेगा बास और ना बजेगी बासूरी और फिर फासी जाने से बेतर है के हाथ गवाना मैं तुमारा चैलेंज कबूल करता हूं मैं साबित करूंगा कि तुम सिकंदर हो चलो मिस्टर अंग्रे इंस्पेटर अंग्रे पूना से बंबे जिस खतरनात मुझरिम की तलाश में हम आये, हाथ आये उस मुझरिम को आपने आसानी सा छोड़ दिया, चूँँँँँँँँँँँँगा, आप क्या समझ रहे हैं, मैंने उसे जान बुज कर छोड़ दिया, आप पोर्स मैं यही समझ रहा हूं, और मैं ब फपोले पड़े हुए, इस वक्त हम फिंगर पेट समेश नहीं कर सकते थे, लेकिन उसे गिरफतार तो कर सकते थे, सिकंदर सेथ हाईदर आली का बेटा है, बिनाठो सबूत के हम उसे 15-20 दिन क्या, 15-20 मिनिट भी नहीं रोक सकते, हमारे पुली स्टेशन पहुशने से पहल जो अदालत से रिहा हो गया हो, मैं तुम्हे वचन देता हूँ कि मैं किसी भी हालत में जेनिस के कातिल को गिरफतार करके ही रहूँगा, यह सब जूट है, मैंने कोई कातल को जुर्म नी किया, अगर तुमने कोई जुर्म नी किया, तो पुले से आके वाई थी, मैं बताता जब उन्हें पता चला कि मैं बज गया तब हो सकता है कि उन्होंने पुलीस बेच कर मुझे उल्टे सीदे केस में पसाने कोशिश की हो लेकिन ज़रा सोचो आज तक यहां पुलीस क्यों नहीं आई मेरे blue heaven noodle जाते ही आज जाना है पुलीस कुछ लिए हाँ यह भी बात सही है मेगना जी क्या आपको लगता है कि मैं कातिल हो सकता हूँ पेटी मेरा दिल कहता है यह खोनी नहीं है पुलीस का यहां आना और मुझ पर हमला होना यह साबित करता है कि कातिल जो कोई भी है उस होटल में जरूर था और आप मुझे उस होटल में रॉखी बनकर जाना है डॉन प्यार, I'm here, मैं ले जाओंगा, तुमें नचाओंगा, गवाओंगा, सारे गम पापापा पापा पापा ओ जान जाना, ओ जान जाना ओ जान जाना, ओ जान जाना कितना प्यार तुम्हें करते हैं ये किस तरह बताएं हम कैसे तुम्हें यकी आएगा इसकी तसम उठाएं हम हो जाने जाना, हो जाने जाना हो जाने जाना, हो जाने जाना उसकी हसी पल को तले दिल के हुए सपने जवा उसके बिना नीन्द नहीं उसके बिना चैने कहा उसकी हसी पल को तले दिल के हुए सपने जवा उसके बिना नीन्द नहीं उसके बिना चैने कहा मुहाबत के तराने है तिरी आदों की महदल है हसी दिलदार आजातों तिरे बादों की महदल है कितना प्यार तुम्हे करते है कितना प्यार तुम्हे करते है यह किस तरह बताए हम कैसे तुम्हे अक्या आएगा इसके कसम उठाए हम कि डानो तरा प्यादी आप ग फिक है जो जैने जाना जो जो जैने जान मान । और उपवर्य जो जो चीज तुम्हारी पसली में चुब रही है, my dear, वो रिवल्वर की नाल है, और यह रिवल्वर असली भी है, और लोडेड भी, जड़ो यह वही रिवल्वर है, जो असली भी है, और लोडेड भी, चल मुझे आपने बसका लेके चल, चल झाल हॕआ हुआ भुआ हुआ हुआ । भुआ हुआ प्रिंस वेलकम प्रिंस वेलकम आईए आम रेली सॉरी प्रिंस दरसल मैं खुद कन्फ्यूज हो गया था समझ नहीं आ रहा था कि अखबारों में चौनी और सिकंदर की खबरें चापकर पुलीस हमें किस चाल में भसाना चाथती है इसलिए मैंने उस दिन आप पर हमला किया था लेकिन आज जब आपको रॉकी के अंदाज में गाते हुए देखा तो मैं चौन किया प्रिंस प्रिंस क्या मैं प्रिंस हूँ येस हमारे बॉस इस अड़े के मेरे और ड्रक्स के तमाम कारोबार के फील्ड मार्शल मिस्टर प्रिंस अगर अपने हाथों से लगायवा निशान न देख लेता न तो आज मुझे भी यकीन नहीं होता कि आप प्रिंस हैं ये तुम क्या कह आपके सामने ही तो राका ने निशान निकाला निशान लगा कि आप रॉकी थे और अब प्रिंस मैं मैं प्रिंस आज तक जो आप खेल खेलते आए वो तो पुलीस को मिस्गाइड करने के लिए था लेकिन इस बार आप एक मरेवे रॉकी का भेस बदल कर पुलीस की बंद फ मैंने सोचा कि वो आपका हमशकल है इसलिए जब कानून के हाथ आपके तरफ बढ़ें तो रॉकी को बली बना कर हम कानून से बच जाएंगे इसलिए तो आपने उसकी हरादत की नकल की निशान बनवाया गाना सीखा लेकिन उस गुत्ते की नियत बदल गई और वो आपको मार कर खुद प्रिंस बनने के सपने देखने लगा तब आपने उसे अपने हाथों से मारा और रेलवे की पट्री पर उसकी लाश फिकवा देगा क्या मैंने रोकिया खुद किया था खदारी की सजा हमारे यह सिर्फ मौत है यह सुप्रीमो का ओडर है सुप्रीमो मैं तो भूली गया कि आपकी आदास चली गए हम सबके उपर एक सुप्रीम पावर है जिसे आज तक किसी नहीं देगा उनका नाम है सुप्रीमो और उनकी गैंग के फील्ड मार्शल है आप मिस्टर प्रिंस क्या धिमाग चलता है आप पुलीस को तो आप यू डॉज दे रहते हैं रॉकी की मन की बात तो मिनट में जान ली थी आपने इसका मतलब मैंने रॉकिया खून किया मुझे अपना फादा पुरा करना चाहिए बजा रहा हूँ कहा प्रिंस रॉकी के एकाउंट का हिसाब चुकता करने शिकारी वह होता है डार्लिंग जो शिकार को बचके जाने नहीं देता अंधे शेर का शिकार करना सुप्रीमों कि शॉन के खिलाफ है जानती हो कहा जा रहा है जूली अपनी मौत को आवाज दे अगर ऐसा ना हुआ तो तो फिर मौत उसे आवाज देगी हलो अकाश के कातिल का पता चल गया है क्या कौन है वो आपको उसके पास जाने की कोई जरूर नहीं तुमने मुझे वचन दिया था कि तुम सिर्फ उसका पता लगाओगी और फिर उसे मेरे हवाले कर दोगी मुझे मेरा वादा याद है मिलनेगी आज शाम ठीक चार वजे अनुमान मंदिर के पीछे वाली पाड़ी पर मुझे मिलिये आकाश का कातिल आपम दिल जाएगा अब शायद तुम मुझे सौदे की बात करोगे मेगन जी जो सौदा आपके हर मेरे बीच हुआ उसके इलावा और दूसरा कोई सौदा नहीं होगा अगर तुम सौदा करने नहीं आए तो कातिल कहा है इस शहर में एक गैंग है जो ड्रक्स का कारोबार करता है रॉकी की बदकिसमती थी जो उसे चाटक रहा है और रात और रात करोड़पती बनने का सपना देखना रहा मैं यहां किसी अदालत की कारवाई सुनने के लिए नहीं आई हूँ बल्कि अपने आकाश की कातल से बदला लेने के लिए आई हूँ अगर तुम उसे यहां नहीं ला सके तो कोई बात नहीं तुम मुझे सिर्फ इतना बता दो कि वो कौन है और कहा रहता है बाकी काम मैं खुद कर लूँगी आप यह जाना नहीं चाहती के रॉकी का कतल क्यों हुआ था मैं कुछ सुनना नहीं चाहती तुम मुझे उस दरिंद का नाम बता रहे हो यह नहीं विग्ना जी आकाश हकुन मैंने किया है तुम जूट बोल रहे हो तुम कातल को मेरे हाथों से बचाना चाहते हो मैं जूट नहीं बोल रहा इन ही हाथों से मैंने उसका गलाग उटा है एक बुड़ी मा एक मासूम बच्चा और एक महभूबा की अदालत तुम्हे मौत की सज़ा सुनाती है मर गया शाला सुप्रीमो वो मारा गया गेम खेलते हैं हम तुम सब कच्चे खिलाडी हो वो मरा नहीं पहुंच गया हैदर अली के घर ये अपके कंधे पर पटी कैसी है एक तीर से दो शिकार करने चला था मगर हो गए तीन मैं कुछ समझा नहीं तुम से जानने के बाद कि मैं प्रिंस हूँ मैंने रॉकी के मंगेतर को फोन किया और उसे कहा कि मैंने रॉकी का खून किया है उसने गुस्से में मुझ पर कोली चला दी और इसी तरह मेरे एक तीर से दो शिकार हो गए एक कि मैं उसकी नजरों में हमेशा के लिए मर चुका हूँ और दो उसकी जबान जो पुलिस के सामने खुलने वाली थी वो अब हमेशा के लिए बंद हो चुकी है और तो और वो मुझे अपना बेटा समझने लगे अपनी करोनों की चाहतात वो मेरे नाम लिखना चाहते हैं बहुत जल्द मैं करोड़ पती बनने वाला हूँ वाकिया आपने तो एक तीर से तीन शिकार कर दिये अपने वकील से कह दिया है कि वसीयत त्यार कर दे हाँ, त्यार होने में एक दू दिन तो लगेंगे ही मगर जब तक उस वसीयत पर उनके दस्तखत ना हो मुझे उपनी के पास रहना होगा मैं चलता हूँ All the best Supremo Supremo वो आया था हमें साथ खबर है पर इस game में जीत हमारी ही होगी मैं क्या बुचरू सारी गमा पापा पाप क्या क्या होता है तुर तुम अभी का जिंदा हो मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूगी अगर मैं हत्यारा होता तो आज आपके सामने या खड़ा ना होता तुम ही आकाश की कातिल हो ठीक है अगर आप समझती कि मैं आकाश कातिल हूँ तो जाए जाके रिवाल्वर ले आए और मुझे गोली मार दीजे मगर यह है वो सबूत जो मेरे जीते जी नहीं तो मेरे मरने के बात जरू देख लेना अगर इतना आप कह रहे तो देखने में क्या हर्ज है ना देख लीजेना तुमने जो कुछ देखा उसे भूल जाना मा और पपो को कुछ दी बताना मुझे ऐसे भी थे, मेरे मंगेतर थे अगर उनने कोई जुर्म किया था तो मैं उन्हें खुद उसकी सजा दिलवाती लेकिन पाशा ने उन्हें मुझसे छीन कर मेरे साथ ही नहीं पलकी ममी और पपो के साथ भी बहुत बढ़ानया किया है उसे इसकी खीमत चुकानी पड़ेगी पाशा तो सिर्फ एक मौरा है हमें तो सुप्रीमों तक पहुंचना है उसके लिए चाहे मुझे अपना भेशी क्यों बदलना पड़े मैं तो सिर्फ इतना जानती हूँ कि आकाश के कातल से बदला नेने के लिए मैं कुछ भी कर सकती हूँ हुआ में कोई किशमा इतने पर्वाने यहाँ ओ जाने जाँ ओ दिल रुबाँ ओ इतने शमाँ इतने पर्वाने यहाँ ओ जाने जाँ ओ दिल रुबाँ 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 ना जाने कब होगा क्या क्या पता ओ जाने जाँ दिल रुबाँ ओ जाने जाँ ओ दिल रुबाँ इसने परवानी यहाँ ओ जाने जाँ, ओ दिर रुबाँ में कोई शमाँ मेरी निलाह से तू चंदे जाएगा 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 अच्छे के कहा तू दे रहे हा यहाँ में ओ इक शमाँ कितने परवानी यहाँ ओ जाने जाँ, ओ दिर रुबाँ में ओ जाने जाँ, ओ दिर रुबाँ में ओ जाने जाँ, ओ दिर रुबाँ में ओ एक शमाँ कितने परवानी यहाँ ओ जानी जाँ, मोजिर रुबाँ ओ जानी जाँ, मोजिर रुबाँ वाँ, क्या बात है पाशा को खूब दिखाया तुमने तमाशा तुम्हे तो इनाम मिलना चाहिए यह क्या मजाक है यह मजाक नहीं अपने आदमियों से कहो कि बंदु के फेक दे बंदु के फेक दो तुमने मेरी रॉकी की जान होई मैं तुम्हे जिर्दा नहीं छोड़ूगी रॉकी की महबूबा उसे तो मैंने मारा ही था और अब तेरी बारी है जलो डांस होगे, बल्दिन नहींगे तुमने में खुमने पलाइबो शीए हरुमने छेर कितना बाल पड़े हैं, पैसे नहीं क्या काटने को, कितना लेगा जाने, ठेर, ठेर हां तो और अफिकना आई, तो खो टूरा हूंने, पुद्धी है में अगा है, अगर अगर में जास, तोर दोंगा पुद्धाया प्त्तर है, हे यह फुरा बाटल है, तोर देना अपने है आप एक प्रंची ही, गंजा गुमता है, शर्म नहीं आती, तुझे बालते ही है ना, उसके बीची जा, वो दे देगा, मेरा नाम बोल देना, जा जा, बाल बाल बज गया हाँ गंजा, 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 गंजा को काम मिल गया गेम, गेम खेलते हैं हम, अच्छा खिलाड़ी वही होता है, जो जीतता है, और हमने जीतना ही सीखा है, सिकंदर, हाँ मैं तुमसे ही कह रहा हूं प्रिंस, हैदर अली में जो तुम्हारे नाम वसीयत लिखी है, वो तुम हमारे नाम कर दो, पर मैं सिकंदर के साइंग कैसे कर स मैं तो प्रिंसु तुम कौन हो यह हमसे ज्यादा और कौन जानेगा है और सब तो उल्जन में हो सकते हैं पर हम अच्छी तरह जानते हैं कि तुम सिकंदर ही हो क्योंकि इस भूल भुलिया के जन्म दाता हम ही है तुम जुट बोल रहे हो कौन हो तुम है यह है तुम्हारा बा विज्ट्र में बिज्टार्ट में सीखा जासुसी का और हमारी नगार तुम्हारे बाप की दौलत पर पर हमने जासुस के बाप को सीधा लूट कर रिस्क नहीं लेना चाहते चशंव हमने ख्यवन जोब तुम्हारी जगा तुम्हारे हम शकल रॉकी को प्लॉट करने के लिए हमने भेजा पाचा को जब मैं वहां पहुचा तो मैंने देखा हाँ ठी मैं अभी आता हूँ बातुरम से सिकंदर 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 को मारा है और रॉकी आज से तुम सिकंदर कहलाओगे नहीं वह रॉकी मैं सिकंदर अभी पता चल जाएगा यह तो सचमुच रॉकी है यह वो सबूत यह वो सबूत जो साबित करें किеньक तुम ने खतल किया है सबूत तुम्हें ले जानें दूंगा तब न कि तुम माँյ упांढों से भागे ्मेरे आद्मी हो ने तुमारा पीछा किया तुमारी काहताईद हो गया और तुमारी अग्सीट कहाई में तुम्हारी यादाद जा चुकी है हमारी चिंता थोड़ी कम हुई वहां से तुम पहुचे हाईदर अली के घर जहां पर तुम पर नजर रखने के लिए जानते हो हमने किसको भेजा वैसे हमारा असली नाम शोब राज है है तुम्हार बात को गुरेद कर पूछने लगे हमें डर था कहीं तुम्हारी अदाश वापस ना आ जाए हम तुम्हारी वहां मार नहीं सकते थे इसलिए तुम्हारी कमीज में चिट बदल कर हमने तुम्हें पहुचा दिया पूना पत्सम सुई धागे की मेरा नाम लियाकत है मेरा नाम है मोहन मैंकि चॉल्ड और दो कर से तुम्हें पहुंचा जिया जैनी से आए और बैकारी जैनिस हमारे इशारों पर खेलती रही क्योंकि उसका चोटा भाई हमारे कबजे में था हमारे आजवों ने जैनिस के घर पर हरचीज तुम्हारे नाम से प्लांट की तो वह जाना क्यों गिर पड़ी तुम्हारे आदमी जो मुझ पर निचाना लगा रहे थे वह गोली जाकर जैनिस को लगी होगी और फिर तुमने मुझ पर वार किया लेकिन वही आग जो मुझे जला सकती थी उसके गर्मी में मेरी बेहोशी तूटी और मैं वहाँ से भाग न और एक दिन तुम पाउचे होटल जहां पाशा ने तुम पर वार किया तुम फिर भी बच गए हम तुम्हें सीधा मार सकते थे लेकिन हमने खेला गेम तुम्हारे यहां पुलीस भेजी और तुम इतने चालाख निकले कि तुमने पुलीस को भी बेवकूफ बना दिया उसक के बाद तुम होटल ब्लू हेवन में रॉकी बनकर गाना गाने पाथ गये मैंने सुप्रीमों के कहने से बनाया तुम्हें प्रिंस तुम एक नेक इंसान वादा तोड़ नहीं सकते पहुच गये मामर ने मेगना ने तुम पर गोली चलाई फिर आये तुम यहां पाप की वस अमि और प्रिंस का नाम हमने ही दिया हवर बेटारा रॉकी तुम्हारा हम शकल पाशा के हाथों मारा गया तुम्हें यह समझनी आना कि रॉकी क्यू मारा गया था मैं बताता हूं क्योंके मैंने रॉकी से तोस्थी की थी यह क्या कर रहो तुम अरे यार जिन्दगी बड़ी बोर हो गई थी फिर मिल गे तुम मेरे हमशक यह मैने कामरा ओन कर दिया है इसमें रिकार्ड हुंगी हमारी बाते हमारी आगते वगरा वगरा इसे देख देख कर हम एक दूसरी की तरह हो जाएंगे तुम जाना मेरे घर, और मैं जाओगा तुम्हारे घर, सब को बुद्धु बनाएंगे, बड़ा मजाएगा, एक खुशकबरी सुनाओ, मेरी याददाश लौट आई है, और मैं भी भई खेल रहा हूँ, गेम, फिर भी बादरी हमारे ही हाथ में है, और एक बात बताओ, तु उधर नहीं, इधर, गेम, गेम खेलते हैं हम, वहाँ तो हमारी इमिज है, हम यहाँ है, पैचाना सेट जी, यह है आपका बंदा, मिस्टर सक्सेना, जो सिर्फ जीतना जानता है, आपके फाइव स्टार होटल के नीचे, यह बनाई है, हमने अपनी अपूमत, सिकंदर, इन पेपर्स पर साइन कर दो, परना मैं तुम्हारे बाप को खत्म कर दूगा, मत कले अदस तका सिकंदर, पाशा के पाँच किनने तक अगर इसमें साइन नहीं किये, तो जान, एदर अली कोड़ा दो, वान, टू, टू, त् यह बेगोर, यह बेगोर, तुम नखली सुप्रेमो, हमसे ही गेम खेलते हो, बन, बन तुम, मेरी शकल किसीने नहीं देखी उसका फाइदा उठा रहे हो, शुप्रेमो, एक मैनेजर की आवकाद सुप्रेमो बनने की? मैनेजर नहीं, एक खिलाडी, एक खिलाडी ही सुप्रीमों बन सकता है, मुझे मज़ा आता है गेम खेलने में, यहाँ थे वो स्पेंग के माहीं ब्रांच की डकेती, मेरा ही गेम था, और उस पर फसा, एक मैनेजर, ट्रक्स के धंदे माय करता हूं, नमबर दो के धंदे माय कर करता हूं, तुम जोड़ बोल रहा हूं, मेरे ही टेन में मुझे छूटा कहते हूं, जान, शूट इम, उधर नहीं, इधर, तुम से अच्छी गेम खेलते हैं हम, वह मेरी मेश्ती या मैं हूं, इस्पेक्टर अंग्रे, तुम समझते रहे हैं कि मैं सिकंदर का पीछा कर रह और सिकंदर का पीछा करने के बहाने मैं पहुच गया तुम तक, तुम खेलते हो अगर गेम तो हम भी कोई कम नहीं, तुम्हारा सारा पावर हमने खतम कर दिया है, और इस डेन को पुलिस ने चारो तरब से घेर लिया है, तुम्हारा सारा इलेक्ट्रानिक सिस्टिम मैंने कर दिया है, चाहो तो अपने बटन पर लगे हुए रिमोट कंट्रोल को दबा कर चेक कर सकते हो, और अब याभी तुमने जो जुर्म कबूल किये, उस तारे मैंने टेप किये हुए है, नाव यू अर अडर अरेस्ट पाशा का पलड़ गया पासा मैं तुम्हे इतनी असानी से मरने नहीं दूगा, तुम्हारी वया से मैं अपनी याददाश को बैठा, ना मैं हस सकता था ना मैं रो सकता था अपने घर से बेगर हो गया, नाम से अनाम हो गया, मैं तुझे इतनी असानी से मरने नहीं दूगा कानून को हाथ में मत लो इसकी सजा कानूनी इसे देगा अच्छा खेलाडी वही होता है जो अपनी हार कबूल कर लेता है चलो चलो छोड़के तुम अब मुझ को दूर कहीं जाना नहीं तुमको मेरे सर की पसं दीदी को भूलाना नहीं कि इतना प्यार तुम्हे करते हैं तुम्हे करते हैं ये किस तरह बताए हम